नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आज मैं आपको लिए चलता हूं सबसे पहले एक ऐसे दमदार न्यूज की ओर जो आपको इस बारे में काफी इंसाइट देगा कि आने वाले हाइड्रोजन फ्यूल का इंडिया में क्या भविष्य है। तो देखिए, सबसे पहले जो उभर कर एक न्यूज आ रहा है हमारे पास, रिन्यू जो है वो बेसिकली एक रिन्यूएबल एनर्जी में इन्वेस्ट करने वाली और इसमें काम करने वाली जबरदस्त कंपनी है, ग्लोबल कंपनी है। और LARSEN&TOUBRO और रिन्यू का एक ग्रीन हाइड्रोजन पार्टनरशिप के लिए अलायंस हुआ है, जिससे कि लगभग दो बिलियन डॉलर का अपॉर्चुनिटी, आप मान सकते हैं पंद्रह हजार करोड़ रुपए का जो अपॉर्चुनिटी है इस प्रोजेक्ट में है, जिसके लिए काम करेंगे। तो ये पार्टनरशिप बदलते हुए एनर्जी सिनेरियो को हमारे सामने रख रहा है, जिसमें कि हाइड्रोजन फ्यूल एक बहुत बड़ी चीज हो सकती है। और हाइड्रोजन फ्यूल मैं आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि एक बहुत ही क्लीन फ्यूल है और इसका जो एंड प्रोडक्ट होता है वो वाटर होता है, बनाया भी वाटर से जाता है रिन्यूएबल सोर्सेज को यूज करते हुए, तो हाइड्रोजन बनता है और फिर जब इसका एंड प्रोडक्ट होता है तो फिर से वाटर बन जाता है। तो एक रिन्यूएबल चीज है ये। और हाइड्रोजन चूंकि इनफाइनाइट मात्रा में पानी में उपलब्ध है, आप जानते हैं पानी को एच टू ओ बोलते हैं, वाटर को, तो हाइड्रोजन इनफाइनाइटली अवेलेबल है और यूज करने के बाद फिर से वो वाटर बन जाता है, कोई दूसरा एंड प्रोडक्ट बनता नहीं है। तो ये काफ़ी क्लीन एंड ग्रीन फ्यूल माना जा रहा है। रिलायंस ने भी ऑलरेडी डिक्लेयर किया है कि इसमें भारी मात्रा में वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो आने वाले समय में एक बहुत बड़ी चीज़ हो सकती है और कार्बन एमिशन से इससे काफ़ी छुटकारा मिल सकता है, ग्लोबल वार्मिंग में इससे काफ़ी कमी आ सकती है। आप जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड में इस समय रिन्यूएबल एनर्जी जो है बहुत बड़े थीम के रूप में चल रहा है। मुझे लगता है कि stock market में जितने भी स्टॉक्स हैं इस समय, जो भी क्लीन फ्यूल और ग्रीन फ्यूल से रिलेटेड हैं, रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड हैं, उनमें काफ़ी जोरदार मोमेंटम है। तो LARSEN&TOUBRO पर आप अपनी नज़र बनाए रखें। एक दूसरे न्यूज़ की तरफ आपको ले चलूंगा। देखिए, Omicron variant may be less lethal in India, epidemiologist says. Epidemic आप समझते हैं, जो भी संक्रामक रोग होते हैं उनको एपिडेमिक बोलते हैं। तो एपिडेमियोलॉजिस्ट का मतलब है कि जो संक्रामक रोग विशेषज्ञ हैं, उनका यह कहना है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट, जो कि अभी कोविड का जो नया वेरिएंट है और जिससे पूरे संसार में खलबली मची हुई है, stock market में भी जिसकी वजह से स्लम्प है, तो वो इतना खतरनाक इंडिया में नहीं होगा, ये कहना है एपिडेमियोलॉजिस्ट का। और इसलिए मेरे ख्याल से इंडिया के बारे में बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत भारी मात्रा में वैक्सीनेट किया जा चुका है यहाँ के पॉपुलेशन को, तो इन्फेक्शंस जो हैं वो माइल्ड होते हैं ऐसा बताया जा रहा है। Damage in terms of hospitalisation and stress on the health system will be less than what we have seen in the second wave. तो सेकेंड वेव में जितना भयंकर डेथ डेथ हुआ था और स्ट्रेस हुआ था हेल्थ सिस्टम पे, वैसा भी नहीं होगा, ऐसा लक्ष्मी नारायण नाम के जो एपिडेमियोलॉजिस्ट हैं वो उनका कहना है। Australia's chief medical officer Paul Kelly has also said that there is no indication that Omicron is deadlier than other strains. तो ऑस्ट्रेलिया के जो चीफ है, चीफ मेडिकल ऑफिसर हैं पॉल केली, उनका भी यही कहना है कि कोई ऐसा इंडिकेशन नहीं है ओमिक्रॉन जो है वो ज़्यादा खतरनाक है अदर स्ट्रेंस से। तो ये सब कुछ अच्छी न्यूज़ निकल कर आ रही है, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं कि मार्केट में फिर से वापस रैली लौट रही है। देखिए यहाँ पर देखिए first buy report on Paytm. Paytm को अभी तक तीन ब्रोकर्स ने इसको कवर किया है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि इससे पहले मैकेरी कैपिटल सिक्योरिटीज ने इसको अंडर परफॉर्म का रेटिंग दिया था। जो स्टॉक है वो पहले ही दिन काफी डाउन चला गया था। जेएम फाइनेंशियल की कमेंट्री इस पर अच्छी थी और अभी आज एक ब्रोकर है दौलत कैपिटल, दौलत कैपिटल ने पच्चीस सौ रुपए का इसको टारगेट दिया है, which is sixteen percent higher than company's issue price. अभी देखिए, अभी PayTM जो है लगभग सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहाँ से पच्चीस सौ को देखें तो लगभग यहाँ से लगभग फिफ्टी फाइव परसेंट का यहाँ पर जोरदार गेन आपको PayTM दे सकता है, जैसा कि दौलत कैपिटल का कहना है, मेरा कहना नहीं है। अभी मैं आपको एक और न्यूज़ दिखाना चाहूंगा। जो एक चिंताजनक बात है वो ये है कि ओमिक्रॉन वायरस जो है वो कर्नाटका में पहुंच, पहुंच चुका है। दो ओमिक्रॉन केस मिल चुके हैं कर्नाटका में। कुछ और न्यूज़ की तरफ आपको लिए चलता हूं। JMC project soars 17 percent on rupees 1795 crore order win. सत्रह सौ पंचानवे करोड़ का ऑर्डर जेएमसी प्रोजेक्ट्स को मिला है। इस स्टॉक को आप डेफिनेटली देखिएगा। इसका प्री कोविड लेवल करीब करीब एक सौ पांच रुपए का था और ये जो फाइनल क्लोज हुआ है इसका वो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट अप था उस समय और करीब करीब सौ रुपए के आसपास इस समय ट्रेड कर रहा है, प्री कोविड लेवल के आसपास ही है। तो ऊपर जाने का काफी पोटेंशियल इसमें मुझे दिखाई देता है, तो इस स्टॉक पर अपनी नजर बनाए रख सकते हैं। अब मैं आपको आज के स्टॉक की तरफ ले आया हूं और ये स्टॉक है GUJRATFLOUROCHEMICALS, जो कि इस पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का रिसर्च छपा है। GUJRATFLOUROCHEMICALS बेसिकली क्या करता है, फ्लोरोपॉलीमर बनाता है और आने वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में बैटरी का बहुत ज़बरदस्त यूज़ होगा, ये भी आप जानते हैं। और उन बैटरीज में जो केमिकल्स यूज़ होते हैं, ये उन केमिकल्स को भी मैन्युफैक्चर करने के कवायद में लगा है। तो मैं कुछ चीज़ें जल्दी से आपके लिए रिकैपिचुलेट कर देता हूँ। देखिए, GUJRATFLOUROCHEMICALS is in a sweet spot in presence of fluoropolymers, demand for which is increasing, driven by new age verticals of battery, solar panel and green hydrogen. देखिए तीन चीजें हैं, एक तो इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए बैटरी चाहिए होगा और दूसरा सोलर पैनल चाहिए होंगे रिन्यूएबल एनर्जी के लिए और ग्रीन हाइड्रोजन के लिए। तो इन सब के लिए फ्लोरोपॉलीमर्स की बहुत बड़ी डिमांड होने वाली है और इसीलिए this company is process of expanding its capacity, इसने अपना कैपेसिटी एक्सपैंड करने के लिए बहुत भारी मात्रा में इन्वेस्टमेंट सोच रखा है और इनफैक्ट वो उसको एग्जीक्यूट करना शुरू कर दिया है। एफ वाई ट्वेंटी वन से लेकर एफ वाई ट्वेंटी फोर तक लगभग ट्वेंटी फाइव बिलियन रुपीस का इसमें इन्वेस्टमेंट इन्होंने सोचा है। तो अगले तीन साल में जो प्रोजेक्शंस हैं उसमें जो इसका अर्निंग है वो लगभग 45.9% से ग्रो करने वाला है अगले तीन साल में। इतना ही नहीं, इसका जो आर ओ सी है वो 6.7% से ग्रो करके 18% होने वाला है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक ब्रोकरेज हाउस है जिसने इसको कवर किया है। तो अभी जो ये ट्रेड कर रहा है बीस सौ साठ रुपये पर इसमें दिखाया गया है, ये कल का रिपोर्ट है एक्चुअली। और आज ही एक दिन के अंदर अंदर इसने लगभग साढ़े तेईस सौ के लेवल को अचीव कर लिया है, जो कि बड़ा ही ज़बरदस्त है। और साढ़े तेईस सौ के लेवल को अचीव करने के बावजूद अभी देखिए इसका टारगेट कहाँ पर है, टारगेट प्राइस है तीन हज़ार छियासी रुपया, थ्री ज़ीरो एट सिक्स। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक बहुत बड़ा अपसाइड अभी भी बचा हुआ है, इसमें लगभग थर्टी परसेंट के आसपास का अपसाइड अभी और बचा हुआ है। तो इस स्टॉक पर आप अपनी नज़र बनाए रख सकते हैं। 2024 के लिए जो इसके पीई का फोरकास्ट है, जो इन्होंने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने दिया है, ये है ट्वेंटी एक्स, मतलब कि ये ट्वेंटी के मल्टीपल पर ट्रेड करेगा। जबकि यहीं पर फ्लोरीन केमिस्ट्री में जो और दो मेन स्टॉक्स हैं, जिसमें से कि एक नवीन फ्लोरीन है, वो 42 के पीई पर काम करेगा 2024 में, ऐसे प्रोजेक्शंस हैं। जो एसआरएफ है वो 27.5 के पीई पर काम करेगा। तो जाहिर है जो फ्लोरीन केमिस्ट्री है इसमें अभी सबसे बेहतरीन जो हमें दिख रहा है GUJRATFLOUROCHEMICALS है। मैं आपको कुछ खास बातें दिखाना चाहूँगा कि किस वजह से इसमें एक बहुत बड़ा अपसाइड देखने को मिल सकता है। देखिए, fluoropolymers pose high entry barrier. Entry barrier क्या होता है? आपने एक बिजनेस खोला, अब ये कोई चावल दाल का बिजनेस नहीं है कि मैं चाहूँ तो मैं खोल लूँ, आप चाहें तो आप खोल लें। ये एक फ्लोरीन केमिस्ट्री का बिजनेस है, बहुत बड़ा एक्सपीरियंस, बहुत बड़ा एक्सपर्टीज चाहिए होता है और बहुत लंबे समय के बाद इसमें कस्टमर्स बिल्ड करने की क्षमता है। तो एक बार जब बहुत लंबे समय के एसोसिएशन के बाद जब कस्टमर्स स्टेबल, स्टेबल हो जाते हैं, बिल्ड हो जाते हैं, तो उसको हिलाना इतना आसान नहीं होता और उसको स्विच करना भी इतना आसान नहीं होता, क्योंकि ये एक बहुत ही एक्सपर्टीज़ वाला काम है। तो यहाँ पर देखिए, high expertise required to manage the highly reactive chemistry of fluorine. हर कोई चाहे तो इसमें, इस बिजनेस में एंट्री नहीं कर सकता है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो फ्लोरीन केमिस्ट्री है उसमें जो ये रॉ मटेरियल्स का नाम ये बता रहे हैं, हमें उस डिटेल में नहीं जाना है, एनहाइड्रस हाइड्रोफ्लोरिक एसिड और पोटेशियम फ्लोराइड। तो इसमें इस <clears throat> इसको बाहर से मंगवा कर स्टोर करना और उसको लोड करना, ये सब आसान बात नहीं है। तो यहाँ पर बैकवर्ड इंटीग्रेशन करके, यानी कि सेम चीज़ को खुद ही बना लें, ये ज़्यादा एडवाइजेबल है। तो इसलिए जब भी बैकवर्ड इंटीग्रेशन होता है किसी कंपनी में, तो उसके रॉ मटेरियल का कॉस्ट अपने आप डाउन आ जाता है और उसकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है। इस समय फ्लोरीन केमिस्ट्री काफ़ी डिमांड में है और फ्लोरीन केमिस्ट्री काफ़ी चीपर भी है, बाकी जो दूसरे ब्रोमीन केमिस्ट्री हो या क्लोरीन केमिस्ट्री हो उनसे ज़्यादा चीपर है, इसीलिए इसमें प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा है। यहाँ पर एक और चीज़ देखिए, fluoropolymers use R twenty two which is restricted product and supplies of R one forty two B are limited. Fluoropolymers के लिए क्या क्या चाहिए, आर ट्वेंटी टू और आर वन फोर्टी टू बी, और ये, ये दोनों ही रेस्ट्रिक्टेड हैं। तो बड़ा कठिन है फ्लोरोपॉलीमर्स को किसी भी नए कंपनी के लिए बनाना और उसका कस्टमर विन करना। Long gestation period in the fluoropolymers business product Development to customer approval take several years. बहुत दिनों में एक कस्टमर अप्रूवल मिल पाता है क्योंकि बड़े ही हाई एक्सपर्टीज का बिजनेस है ये। एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए जो एबिटा है वो 6.7 बिलियन है, जो कि एफ वाई ट्वेंटी फोर ही में बढ़कर 18.3 बिलियन होने वाला है। यहाँ पीई भी देखिए, जो पी एफ वाई ट्वेंटी वन में 62 रहा है, एफ वाई ट्वेंटी टू में ये थर्टी, थर्टी पॉइंट सिक्स हो जाएगा, 23 में 23.7 और 24 में 20 हो जाएगा। तो यहाँ से पीई है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाएगा और जब इस पीई पर पहुंचेगा तो जाहिर है अपने मीन पीई की ओर फिर से वापस इसका प्राइस बूम करेगा। और यहाँ से देखें अगर 20 से 30 का पीई इसको अचीव करना हो, जिस पर क्या जिसको हम वैल्यू कर रहे हैं, तो यहाँ से करीब करीब 30% का अपसाइड तो बनता ही बनता है, बल्कि 50% का अपसाइड बनता है। लेकिन फिर भी मैं उस टारगेट के साथ जाना पसंद करूंगा जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने दिया है, और वो टारगेट है थ्री थाउजेंड के आसपास, जो कि यहाँ से लगभग 30% के आसपास यहाँ पर अभी भी अपसाइड बनता है। अब बात है कि इतना हैवी इन्वेस्टमेंट ये कंपनी क्यों कर रही है 25 बिलियन का अगले तीन साल में। तो battery chemicals, other new age verticals offer huge option value. तो जो बैटरी बनेगा, बैटरी के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस होंगे, जो एडिटिव्स होंगे, लिथियम हेक्साफ्लोरोफॉस्फेट, इसको पढ़िएगा, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का पूरा ये डिटेल्ड रिसर्च है, इसको पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि बैटरी केमिकल्स में जो इसका इसने फोरे किया है और तमाम और चीज़ें जो बना रही हैं, इसमें इसको भारी मुनाफा होने वाला है। और बिल्कुल सही इस समय सही समय है जब आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अभी 32 बिलियन का नेट ब्लॉक अभी ही है इसके पास, यानी कि जो ऑलरेडी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो 32 बिलियन के आसपास हैं और 25 बिलियन ये जोड़ने वाली है। अब मैं ज़रा आपको इसके डिलीवरीज दिखाता हूँ कि GUJRATFLOUROCHEMICALS में देखिए जीएफएल नाम से एक और कंपनी है, तो उसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा। जो जीएफएल कंपनी है वो एक सतहत्तर रुपये पर भी एक ट्रेड कर रही है, पर ये जो GUJRATFLOUROCHEMICALS है ये इस समय 2315 पर आज इसने क्लोज दिया है, तो कंफ्यूज मत होइएगा जीएफएल में और GUJRATFLOUROCHEMICALS में। तो जे के बाद ए है, ध्यान दीजिएगा क्योंकि बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज कर सकते हैं। देखिए 23 नवंबर को जो डिलीवरी उठी है 60% की, फिर 75.6% की, फिर 80% की, 26 नवंबर को 65, फिर 60, फिर 65, फिर 60, और देखिए आज बहुत बड़ा वॉल्यूम उठा है और ये 53% है आज भी डिलीवरी। इसका क्या मतलब है? इतने बड़े डिलीवरीज का एक ही मतलब है कि प्राइस में भयंकर बढ़ोतरी होने वाली है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कल ही फिर से ये ज़बरदस्त इस भाग जाएगा। आज भी देखिए 12.4% के आसपास अब था ये, और आज लगभग 300 के आसपास इसमें 300 रुपये के आसपास अपने पीक पर तेजी थी। एफ आई आईज़ का जो स्टेक था इसमें 2.29% था, जो इस समय बढ़कर सितंबर 2021 में 3.37% हो गया है। ज़बरदस्त रैली आई है इसमें, एफ आई आई ने ज़बरदस्त स्टेक अपना बढ़ाया है, वहीं डी आई आईज ने कम किया है, 6.74 से घटकर ये 4.11% हो गया है। आप जानते हैं एफ आई आई बेचते हैं तो डी I Is खरीदते हैं, डी I Is बेचते हैं तो एफ I Is खरीदते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी सिचुएशन होता है जब दोनों ही खरीदते हैं या दोनों ही बेचते हैं। तो इंस्टीट्यूशनल स्टेक इस समय अगर आप देखें टोटली तो ये करीब करीब साढ़े सात परसेंट के आसपास यहाँ पर दिखाई देता है। देखिए सितंबर 2020 से अगर सितंबर 2021 की तुलना करें तो 617, 617 करोड़ का सेल्स बढ़कर 964 करोड़ हो गया है और ये करीब करीब 45 परसेंट के आसपास का जंप मुझे दिखाई देता है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 25 परसेंट के आसपास था सितंबर 2020 में, जो बढ़कर 31 परसेंट हो गया है। इसमें जोरदार बढ़ोतरी हुई है मार्जिन में। 12 क्वार्टर्स का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रहा है इसमें देखेंगे तो हाईएस्ट मार्जिन अभी अभी सितंबर 2021 में आया है। और मैंने बताया आपको कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए बैटरीज का यूज़ होने वाला है, ग्रीन फ्यूल्स के लिए जो यूज़ होने वाला है डिफरेंट टाइप के मटेरियल्स का, उन सब में गुजरात फ्लोरोकेमिकल के प्रोडक्ट अव्वल होने वाले हैं। और इसीलिए मार्जिन की जो बढ़ोतरी है वो इस बात को पहले से रेखांकित कर रही है, पहले से बता रही है कि सुबह ऐसी है तो दिन कैसा होगा, मॉर्निंग शोज द डे. और नेट प्रॉफिट देखिए करीब करीब 200 परसेंट के आसपास का जंप मुझे दिखाई देता है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी सेल्स में अच्छी बढ़त है, लगभग लगभग सात आठ परसेंट की बढ़ोतरी दिख रही है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी 28 परसेंट से बढ़कर ये 31 परसेंट हो गया है। और नेट प्रॉफिट भी एक सौ चौवन करोड़ 154 करोड़ से बढ़कर 207 करोड़ हो गया है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी काफ़ी अच्छा है। और ईपीएस जो है वो देखिए, ईपीएस भी हाईएस्ट एवर है 18.86। अभी जो ये क्वार्टरली रिजल्ट आया है और जिस तरह का बज़ इस स्टॉक में है और इलेक्ट्रिक व्हीकल का, हाइड्रोजन फ्यूल का, क्लीन एनर्जी का, ग्रीन एनर्जी का, रिन्यूएबल एनर्जी का, ये सारा थीम जो है ये पूरा प्ले आउट कर रहा है इस स्टॉक में और इसीलिए इसमें एक जोरदार यहाँ पर टारगेट आपको देखने को मिल रहा है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और कम से कम लाइक बटन को तो ज़रूर ही प्रेस करिए, क्योंकि एक लाइक करने से आपका कुछ नुकसान नहीं होगा, लेकिन हमें इस बात का बहुत इनकरेजमेंट मिलता है कि आप लाइक करते हैं और लाइक से हमारी रैंकिंग भी बढ़ती है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक तो कम से कम जरूर करिए। देखिए हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है जो पैटर्न मेंबर्स के लिए है। इस ग्रुप में हम तीन फैसिलिटीज़ देते हैं। Number one, twenty four into seven आप मुझसे जुड़े रह सकते हैं और वीकेंड्स पर आप मुझसे बात भी कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो और स्टॉक्स के बारे में। इसके अलावा एक्सक्लूसिव स्टॉक्स मैं यहाँ पर लाता हूँ, जो इसके लिए लक्ष्य हमने रखा है इस ग्रुप के लिए 15 परसेंट पर क्वार्टर। हर एक तीन महीने पर आपको अपने पोर्टफोलियो का 15 परसेंट मिल जाए, ये हमारा लक्ष्य है। जो एनुअल टारगेट है वो 15 इंटू फोर सिक्सटी परसेंट है, लेकिन मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव होता रहता है, इसलिए टारगेट को खुद ही फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट ही रखा है। देखिए कुछ लोगों को ये शक हो सकता है, कुछ डाउट हो सकता है कि क्या मेरे स्टॉक सचमुच 15 परसेंट पर क्वार्टर देते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरे पिछले सारे स्टॉक्स जाकर देखिए कितने भयंकर गेन्स उन्होंने दिए हैं, पाँच पाँच सौ परसेंट तक के रिटर्न दिए हैं। तो आप सबसे पहले मेरा दस, बीस, पचास, सौ वीडियोस जाकर देखिए और खुद कंफर्म करिए कि मेरे स्टॉक्स ने कितने गेन दिए हैं। और एक बार अगर आपने ये सुनिश्चित कर लिया कि आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना है तो मैं आपको बता रहा हूँ, Top Share Ideas at the rate Gmail dot com, Top Share Ideas at the rate Gmail dot com, ये मेरा ईमेल आईडी है और बड़े ही नॉमिनल फीस पर इस प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप का मेंबर बनाते हैं। अपना नेम एंड मोबाइल नंबर मुझे सेंड कर दीजिए, मैं आपको एक लिंक भेजूंगा और हम जैसे ही आपका पेमेंट रिसीव करते हैं विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप का मेंबर बना लिया जाता है और आपको अपडेट्स मिलने लगते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो मिलता हूं आप लोगों से इसी तरह के एक जबरदस्त वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।